नमस्कार दोस्तो आज सभी का मेरे यूटूब चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है दोस्तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा नुस्ता लेकर आई हूँ जो आपके चैरे को एकत्म गोरा चमकदार और सुन्दर बना देगा जिसके कारर कई वार आपको सन्मिन दीका भी सामना करना पड़ता है क्योंकि लोग आपके चैरे पर दाख दब्दे होने का कभी कभी मजाग भी उड़ा देते हैं जिसकी बज़े से आपका आत्म विश्वास भी कमजोर होने लगता है इस भगदोर बड़ी जीवन सहली और पर दूसर जिनका हमारे जीवन पर बहुत गहरा प्रभाब पड़ता है बैसे चैरे के दाख दब्दे के लिए कई तरह के क्रीम बजार में मिलते हैं पर इनकी पर यह नहीं जाते हैं और किसी नों किसी कारण से बापिस आही जाते हैं मुहां से ब्लैक के से इत्तिहादी यह सब आते हैं और अपनी चैरे पर निशानी छोड़ जाते हैं इससे हमारे चैरे पर सुंदर तक राग हो जाती है और हम मायिस हो जाते हैं इसका इलाज है पर जाख आपको नियाम से करना होगा अगर आप यह नियमित रूप से करेंगे तो आप दाग रहित और खिला-किला चहरा पासगेंगे दोक्तो इसकी लिए आपको सबसे पहले खाली गडुडे लेनी है और सबस्केर कहले हम लेंगी वह दो खंबश के बीयावर देशन दोस्तों तोचा के लिए बेशन का प्रियोग सदियों से किया जा रहा है या आपके चेरे का रंग साथ करता है उसे मुलायम मनाता है या तोचा से अत्रिक तेल अठाता है उसे बापस आने से रोपता है इसकी छोटे छोटे कड़ चेहरे की मुर्द कोशकाओं को हटाने का काम करते है बेशन मुहासों को बढ़ने से रोपता है एंटी पिंपर क्लीनर की तरह काम करता है या ओम्रे से पहले चेहरे पर जूरे और तौचाप को लटकनी से रोपता है बेशन तोचाप पर इस्क्रविंग की तरह काम करता है और रोम चिदों को कुलता है और चेहरे की अंदर से सपाई करता है अब इसके पाद हम अगली चीज़ लेंगे गोह दिफ्टो दही हम इसमें दो चम्मच के वराबर दही एड़ करेंगे दही तोचा पर मौक्शुराइजर का काम करता है इसमें मौजिव लेक्टर एसिड तोचा पर फीशियल माश्की की तरह काम करता है इसके अलावा ये तोचा की बीतर चुपी गंदिकी को बाहर कर चेहरे के दाग दब्बो को जूरियां आदी से मुक्ति बिलाता है और तोचा दोस्तों हम इसमें आदी चम्मस प्याव खल्दी एड़ करेंगे अब अगली चीज हम डिएंगे इसमें आदा कटा हूँ नीवू और हम इसमें पूरा मिचोड देंगे तो नीवू के रसमें प्राखतिक अमल वहोती सरल तरीकी से मुर्थ कुषकाओं को निकालते हैं उम्रे के साथ होने वाली जूरियां को कम करता है अंचाह दब्बो को कम करता है और चेहरे पर होने वाली सभी वीमारी को खत्म कर देता है इसमें मौजुद अमल तेल को सोक चेद्रों को बंद कर लेडा है अब आप आप इस तरीके से अपनी आपने चेरे पर आप इसमें लगा लेए देखें दोस्तो इस तरीके से अपने पूरे फेस पर लगा कर कम सकंग 20 मिनट तक लिए से ऐसे ही लगा हुँ छोड़ देए 20 मिनट बर आप अपने चेरे को साधा पानी से दोगर साप कर देए दोस्तो इस नुस्के को आप अपते में तीन वार करें साथी साथ आपकी चेरे की चितनी वी दाग दब्बे जूर रहे हैं वो सारी खत्म हो जाएंगी तो दोस्तो ये था मेरा आज का वीडियो और आपको मेरा वीडियो अच्छा लगाओ तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मैं ज़रूर रता है साथी मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सस्क्राइब करना ना भूले मैं आपके लिए फिल लाओं कोई अच्छा सा वीडियो तक तक के लिए जुफतो बाई बाई